अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome to my new vlog. तो ये व्लॉग बहुत एक्साइटिंग होने वाला है क्योंकि जनाब आज है chandraat और आज हम करने जा रहे हैं अपनी ईद की preparation. तो सबसे पहले जनाब जिसने जो जो कपड़े पहनने थे वो हमने निकाल लिए हैं। ये मेरी बेटी का सूट था और साथ में मेरे बेटे के कपड़े पड़े हुए हैं और जो इलास्टिक्स और ये शलवारों में इनके डालनी होती हैं ट्राउज़र्स में, वो प्रोसेस चल रहा था। और इनमें से डिसाइड होना है कि भाई कौन से कपड़े पहने और कौन से नहीं पहने, लेकिन प्रिपेयर हम सारे कर लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं जी इलास्टिक डल रही है। अच्छा जी, इस प्रोसेस के साथ जो एक मेन प्रोसेस था वो ये था कि मेरी शर्ट की ऑल्ट्रेशन भी अभी होने वाली बाकी थी। ये मेरा रेडीमेड सूट था, यानी रेडी टू वेयर था और इसकी जो है वो आ, फ़िटिंग हमें काफ़ी लूज़ थी। लाइक ये मेरा साइज़ था ग्रे में और येलो वाली जो थी वो रेडी टू वेयर था। तो अब जो हमारी हेल्पर बाजी थी उनसे हमने थोड़ी सी ऑल्ट्रेशन करवानी चाहिए थी, तो मैंने सोचा कि इसमें हम प्लेट्स डलवा लेते हैं डीप से करके ताकि साइड से शेप भी ख़राब ना हो। तो अब ऑब्वियसली जो टेलर्स होते हैं वो तो ज़रा प्रोफेशनल होते हैं, तो अब इस तरह से प्रोफेशनली प्लेट्स डलवाने भी एक जो है ना वो बहुत बड़ा काम था। तो मैंने सोचा कि मैं अपनी कोई शर्ट ऐसे रखती हूँ और चलें ये आप लोगों के लिए भी टिप है कि अगर आपको प्लेट्स डालने नहीं आते तो आपने मेजरमेंट कैसे करनी है वो आप इस तरह से कर सकते हैं, यानी शर्ट को रख कर इक्वली तो आप उसको पेंसिल से निशान लगाएं और फिर इसको जितना जितना आपको डेप्थ देनी है, क्योंकि प्लेट्स के साथ ऐसे होता है कि जितनी भी आपको शर्ट में डेप्थ चाहिए होती है ना वो आप इजीली डाल सकते हो और उससे आपकी शर्ट की शेप ख़राब नहीं होती और इजीली जो है वो आपकी फ़िटिंग जो है वो शर्ट की बन जाती है। तो बस यहाँ पर मैं यही करवा रही थी और मैंने सोचा कि मैं साथ साथ ज़रा टिप्स देती रहूँ और एग्जैक्ट हो जाए, क्योंकि मेन जो है वो chandraat का दिन था और इस वक्त तो आपको पता है फिर ऑल्ट्रेशन पे टेलर्स भी कुछ नहीं पकड़ते। तो बस जनाब इस तरह से हम पॉइंट आउट कर रहे हैं कि यहाँ यहाँ हमने जो है वो सीधी सीधी स्टिच कर देनी है, क्योंकि प्लेट्स में जो है वो लाइंस इधर उधर चली जाती हैं और दोनों प्लेट्स भी समटाइम्स इक्वल नहीं आते अगर कोई प्रोफेशनल बंदा नहीं है। तो ये चीज़ें मेरे साथ हो चुकी हुई थी, तो इसीलिए मैंने सोचा कि चलो यार शर्ट के साथ जो है वो एग्जैक्ट मेजर करके अगर हम लगाएंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि फिर कोई डिफरेंस आएगा। तो फिर हमने शर्ट की साइड्स भी सारी चेक कर ली थी कि वो ना हो एक साइड से हमने ज़्यादा ही इधर कर ली हो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह फ़िटिंग बहुत अच्छे से हो गई थी। और बस जनाब ये प्रोसेस होगा और इसके बाद फिर हम आयरनिंग की तरफ चलेंगे और स्टेप बाय स्टेप आपको पता है chandraat पर बहुत से काम ऐसे होते हैं जो इंसान ने सोचा होता है कि पता नहीं जी कल रोज़ा है या नहीं है, ईद होती है या नहीं होती, तो हम ना रिलैक्स होके कर लेंगे। लेकिन जैसे ही मौलवी साहब जो है वो ऐलान करते हैं कि भाई कल ईद है, तो फिर बस भागा भागी लगी होती है कि जल्दी जल्दी से सारे काम ख़त्म हो जाएँ।
और कुछ ऑब्वियसली इफ्तार के बाद थोड़ी सी थकावट भी हुई होती है, लेकिन जब सुनता है बंदा कि कल ईद है तो फिर हर चीज़ जो है वो भूल जाता है और सारे excitiment लेवल्स जो है वो आपके हाई हो जाते हैं और जल्दी से होता है कि यार ये भी चीज़ तैयार कर लें, वो भी चीज़ तैयार कर लें। तो इसी तरह फिर उस प्रोसेस के बाद फिर हमारा आयरनिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो गया। फिर हमें बाहर जाना था क्योंकि अभी जूते वगैरह जो है वो रहते थे कि बच्चों के जूते जो लेने थे उसके प्रोसेस भी रहता था। फिर जनाब हम जूता लेने गए और अब ये आप देख ही सकते हैं। सो यहाँ हमने सर्विस में एंट्री ले ली हुई थी और आपके सामने ही है, इतना रश था, ओ my God. यानी वहाँ पर शॉपकीपर्स को यही समझ नहीं आ रहा था कि कौन से बच्चे की जूती कौन सी माँ लेने आई हुई है। माँ कोई थी और किसी के बच्चे को जूतियाँ दिखाई जा रही थी। यानी इतना लिटरली मुझे वहाँ पे हंसी आ रही थी कि यार ये क्या सीन चल रहा है, इतना रश था। बहरहाल जी यहाँ पर हमने मज़े मज़े के जूते देखे। <laughs> मज़े मज़े के जूते मैं कह रही हूँ, बहरहाल जूते वाकई बड़े इंटरेस्टिंग लग रहे थे और दिल करा था ये भी ले लो। और ये मेरी बेटी को जॉगर्स चाहिए थे तो उसने ये सेलेक्ट किए जो कि बहुत प्यारे थे। और इस तरह हमने जूतियाँ ली और फिर हम वापस जा ही रहे थे कि फिर सोचा कि यार चांद रात है, आइसक्रीम के बगैर कैसे जाएंगे। तो फिर जनाब हमने वही वाली आइसक्रीम खाई जो हमने कल ट्राई की थी, बिस्कॉफ वाली मैकफ्लरी। मुझे बहुत पसंद आई है और बस मैं तो क्रेज़ी हो गई हूँ कि यार ये तो खानी खानी है। तो जनाब ये थी हमारी मैकफ्लरी और आप भी मस्ट ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े की है, यम है। तो जनाब ये थी हमारी जूतों की shopping. ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह से मैं कहती हूँ एंड तक तैयारियाँ ख़त्म नहीं होती। फिर जनाब उसके बाद जो मेन काम था जिसके बगैर ईद मैं कहती हूँ पॉसिबल ही नहीं है, वो करने बैठी। ये मैं अपनी हेल्पर को मेहंदी लगा रही थी क्योंकि इनका हक पहले बनता है जनाब, बच्चों की तो ईद होती है। तो यहाँ पर मैं मेहंदी लगा रही हूँ और बस अच्छा है, अच्छी लगा लेती हूँ, शुक्र है अल्लाह का। तो बस चल रही थी मेहंदी और फिर मेरे माशाल्लाह से माशाल्लाह से कोई पाँच छः क्लाइंट्स थे और बस जल्दी जल्दी मुझे करना था। और फिर उसके बाद मैं तो मेहंदी लगवाती हूँ जनाब अपने हस्बैंड से, सबको मेहंदी मैं ख़ुद लगाती हूँ लेकिन अपनी मेहंदी मैं अपने हस्बैंड से लगवाती हूँ और मुझे उस मेहंदी की जो खुशी है वो अलग ही होती है, लाइक उसका मुझे चार्म अलग ही होता है। तो अच्छा जी, हर दफ़ा जो है वो उनकी डिज़ाइनिंग थोड़ी हिल जाती थी, यानी अभी तक उनको इतने सालों में प्रैक्टिस नहीं हुई। तो इस दफ़ा मैंने सोचा कि चलो जी थोड़ा सा ट्रेस मैं कर देती हूँ इनको और फिर आप ऊपर मेहंदी लगाइएगा। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि उन्होंने मुझे बहुत अच्छी मेहंदी लगाई थी और फिर बाकी की मेहंदी को कंप्लीट मैंने किया। बहरहाल यहाँ पर हम हेल्पर को फ्री कर रहे थे, पहले मैंने सोचा इन सब बच्चों को फ़ारिग कर दूँ तो फिर उसके बाद जो है वो अपनी बारी आएगी। तो बस जनाब ये चल रही थी मेहंदी। आई होप कि आपको डिज़ाइन पसंद आ रहा होगा। बहरहाल ये तो मेरी अपनी साइंस थी जो मैं झाड़ रही हूँ यहाँ पर। और जैसे जैसे मैं मेहंदी लगा रही हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मुझे सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। जब तक जल्दी जल्दी से जाके बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले सारे vlogs जो हैं वो ईज़िली मिल जाए। और यहाँ हम खूब शांति से बैठे हुए थे क्योंकि जनाब सारे काम हमारे हो चुके हुए थे, बाहर के चक्कर भी हमारे ख़त्म हो गए हुए थे, जो अरेंजमेंट्स करनी थी सुबह के लिए वो भी सब तैयार थी और जनाब जो हमारे कपड़ों की preparation थी वो भी सब रेडी करके हमने रख ली हुई थी ताकि सुबह कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि बहुत अर्ली इन द मॉर्निंग जो है वो ईद की अज़ान हो जाती है तो फिर जो मेल्स हैं उनमें जल्दी से भागना होता है, तो इसलिए बेहतर है कि हर चीज़ उनकी अरेंज करके रखी जाए। तो ये जनाब मैंने इनको फिर ट्रेस करके दिया था मार्कर के साथ कि आपने अब इसके ऊपर डिज़ाइनिंग करनी है और माशाल्लाह माशाल्लाह से बहुत ही प्यारी मेहंदी लगाई थी।
शाबाश, गुड गोइंग। आगे से मुंह गंदा हो जाएगा तो मेहंदी से टिश्यू से साफ कर लेना।
और अब ये टिप मैं आप लोगों को भी ज़रूर दूंगी, अपने हस्बैंड से मेहंदी लगवाएं, उस मेहंदी का जो कलर है और उस मेहंदी की जो खुशी है वो और ही होती है। तो इस तरह से फिर हमने ट्रेस करके इसके ऊपर मेहंदी, मतलब मुझे ऐसे लग रहा था लिटरली, मुझे तो मेरी हंसी बंद नहीं हो रही थी, मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मैंने कौन सी मुश्किल में बेचारे को डाला हुआ है।
<laughs> मुझे हंसी आ रही है। कौन सी मुश्किल में डाला हुआ है आपको मैंने।
बट स्टिल उनकी बहादुरी है जी, उन्होंने बहुत अच्छी मेहंदी लगाई, मुझे बहुत पसंद आई। और इस तरह से हमने सारा जो है वो ईज़िली कवर कर लेना है। वैसे ना समझ ही नहीं आता था बेचारों को कि मैं क्या डिज़ाइन करूँ, तो ही वॉज़ हैप्पी कि ये बहुत अच्छा तरीका है। तो इसी तरह से फिर हमारा vlog भी एंड होता है। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट vlog में। माशाल्लाह माशाल्लाह से ईद की तैयारी भी इंशाल्लाह आपको दिखाएंगे और ईद पर हमने क्या खाया वो भी आपसे शेयर करेंगे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट vlog में। आप लोग जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा ताकि आपको इसी तरह की मज़े मज़े की टिप्स एंड ट्रिक्स भी साथ में मिलती रहें। तो इसके बाद जो फाइनल मेरा डिज़ाइन था जो कि खैर से बन ही गया था वो मैं आपको जाते हुए ज़रूर दिखाऊंगी और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको मेरी मेहंदी कैसी लगी।